जावा सीखने के लिए हमारे Channel Learn Coding को SUBSCRIBE करें।
हाय गाइस, आज के इस वीडियो में हमारा टॉपिक है exception hierarchy. ExceptionHierarchy का मतलब ये है कि जावा में जितने भी टाइप्स के एक्सेप्शन होते हैं उन सभी को हम आपको डायग्राम के थ्रू शो करके दिखाएंगे। साथ ही साथ इस वीडियो को देखने के बाद, हमारे exception hierarchy को देखने के बाद आपको एक्सेप्शन बहुत अच्छा लगने लगेगा, ExceptionHandling का चैप्टर, क्योंकि यहीं पे आपको पता चल जाएगा कितने टाइप के एक्सेप्शंस होते हैं। ठीक है, आप बस फिर आगे हमारे वीडियोस को देखते रहिएगा, ExceptionHandling सीख जाएंगे आप। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। What is exception hierarchy, full explanation. Throwable class is a super और root class of Java exception hierarchy. Java exception hierarchy का ना थ्रोएबल एक सुपर क्लास है, ठीक है, which contains two sub classes that is exception error. तो ये जो throwable class आपको दिख रहा है, ये throwable class सुपर क्लास है और इस सुपर क्लास के अंदर दो सब क्लासेस है, पहला है एक्सेप्शन, सेकंड है एरर। तो चलिए इनके बारे में अभी हम डिटेल में डिस्कस करते हैं और hierarchy के जरिए सभी एक्सेप्शन के बारे में जानते हैं। तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो, ये हो गया हमारा throwable super class exception hierarchy का, और इसका पहला सब क्लास एक्सेप्शन और सेकंड सब क्लास एरर। तो अभी आप बोलेंगे एक्सेप्शन क्या होता है, एरर क्या होता है, इन दोनों में डिफरेंस क्या है। सबसे पहले एक्सेप्शन की बात करते हैं हम। अगर आप अपने प्रोग्राम में गड़बड़ी करेंगे ना तभी ये एक्सेप्शन अकर होगा, अगर आप गड़बड़ी नहीं करेंगे तो ये एक्सेप्शन कभी नहीं आएगा। और ये जो एक्सेप्शन होता है ना, इसे हैंडल किया जा सकता है। आप ExceptionHandling मैकेनिज्म के थ्रू एक्सेप्शन को हैंडल कर सकते हैं। एरर्स की बात करते हैं। कभी-कभी ऐसा होता है कि हम अपने प्रोग्राम में एक भी गलती नहीं करते, फिर भी हमें एरर मिलता है। वो एरर्स क्या हो सकते हैं? स्टैक ओवरफ्लो एरर, मतलब स्टैक मेमोरी नहीं है, स्टैक मेमोरी ख़त्म हो चुकी है। तो इसमें बताइए प्रोग्रामर की क्या गलती है? कोई गलती नहीं है, प्रोग्रामर सिर्फ देख सकता है और कुछ कर भी नहीं सकता। आउट ऑफ मेमोरी एरर, मान लो जेवीएम की मेमोरी ख़त्म हो गई है, तो इसमें हम जब प्रोग्राम को एग्जीक्यूट कराते हैं तो इस तरह का कभी-कभी हमें एरर मिलता है, आउट ऑफ मेमोरी एरर। तो इसमें हमारी कोई गलती नहीं है। Input output error, linkage error. Linkage error मतलब वेरिफिकेशन के लिए जब भी हम प्रोग्राम को कंपाइल करते हैं तो हमारा डॉट क्लास फाइल जब वेरीफाई के लिए जाता है तो कभी-कभी उसमें हमें लिंकेज एरर मिलता है, जबकि हमने कोई भी मिस्टेक नहीं करा होता है। ठीक है, तो ये जो एरर है throwable class का, ये रन टाइम में आएंगे, अगर आएंगे भी तो। ठीक है, अभी बात करते हैं एक्सेप्शन की। तो एक्सेप्शन में सबसे पहला होता है रन टाइम एक्सेप्शन, सेकंड होता है इनपुट आउटपुट एक्सेप्शन, थर्ड होता है SQL exception, interrupted exception, class not found exception. तो ये जितने भी दिख रहे हैं ना, ये सब क्लासेस है और इन सभी सब क्लासेस का सुपर क्लास है ये exception class, और इसका एक्सेप्शन का सुपर क्लास है ये थ्रोएबल। ठीक है, तो यहाँ पे हो गए ये एक्सेप्शन के नाम। अभी हम आपको बताते हैं सबसे पहले रन टाइम एक्सेप्शन की, एक्सेप्शन के बारे में। रन टाइम एक्सेप्शन ऐसा एक्सेप्शन होता है जिसे रन टाइम में अकर होता है और हमें इसे हैंडल करना पड़ता है। तो इसमें सबसे पहला एक्सेप्शन का नाम आता है अरिथमेटिक एक्सेप्शन, सेकंड होता है NullPointerException, थर्ड होता है नंबर फॉर्मेट एक्सेप्शन। इन सभी के बारे में मैं आपको बताऊंगा, आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है। फिर होता है index out of bounds exception. इसमें दो होता है, या तो array index out of bounds exception आपको मिलेगा या फिर string index out of bounds exception मिलेगा। एरे वाला कब एक्सेप्शन अकर होगा, जब आप एरे के इंडेक्स से ज़्यादा एलिमेंट उसमें रखना चाहोगे तब ये एक्सेप्शन अकर होगा। स्ट्रिंग में भी सेम केस है। उसके बाद अपना इनपुट आउटपुट एक्सेप्शन आ जाता है। तो इसमें क्या होता है, दो टाइप का एक्सेप्शन आपको जनरली देखने मिलेगा, end of file exception, file not found exception. File नहीं रहेगा तो इस तरह का एक्सेप्शन आपको मिलेगा। तो ये हो गए हमारे exception hierarchy के कुछ बेसिक एक्सेप्शंस के नेम, एक्सेप्शंस क्लासेस। मैंने एक्सेप्शन और एक्सेप्शन और एरर में आपको डिफरेंस भी बताया। तो अभी चलिए हम आपको कुछ और ड्राइंग और चार्ट के थ्रू एक्सेप्शन और एरर के बारे में बताते हैं। जब भी हम कोई जावा प्रोग्राम बनाते हैं तो मान लो हमारे क्लास का नेम टेस्ट है, तो हम सोर्स कोड को सेव करते हैं टेस्ट डॉट जावा नेम से। ये होता है हमारा सोर्स कोड, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, हम अपने इस सोर्स कोड को जावा सी के पास ले जाते हैं, यानी जावा कंपाइलर के पास। अगर जावा कंपाइलर प्रोग्राम को कंपाइल करता है और उस टाइम पे हमें कोई भी एरर दिखता है, कोई भी अगर प्रोग्राम को कंपाइलेशन का टाइम में प्रॉब्लम आता है तो उसको हम बोलते हैं एरर। और ये जो एरर आता है ना, जब हम प्रोग्राम को कंपाइल कर रहे होते हैं, ये हमारी मिस्टेक की वजह से आता है। अगर हम कोई सिंटैक्स फॉलो नहीं करेंगे तब कंपाइल टाइम में एरर अकर होगा। हम कोई मिस्टेक लॉजिक डिफाइन करेंगे प्रोग्राम में तब कंपाइल टाइम एरर आएगा। तो ये हमारी मिस्टेक से एरर आता है और ये कंपाइल टाइम में आएगा। उसके बाद मान लो यहाँ पे सक्सेसफुली प्रोग्राम कंपाइल हो गया, तो यहाँ पे क्या होगा, हमारे टेस्ट क्लास का ना डॉट क्लास फाइल बनेगा, ये डॉट क्लास फाइल बन गया। उसके बाद यहाँ पे होगा हमारा जेवीएम, ठीक है, ये हो गया अपना जेवीएम। अगर जेवीएम प्रोग्राम को इंटरप्रेट कर रहा और उसको यहाँ पे कुछ गड़बड़ी मिला तो वो होता है एक्सेप्शन।
ठीक है। और यहाँ पे एरर भी हो सकते हैं। यहाँ पे वो एरर होते हैं जैसे stack overflow error, JVM memory not found error, input output error, जिसमें प्रोग्रामर की गलती नहीं होती, जैसा मैंने थ्रोएबल के एरर क्लास में आपको बताया, ठीक है। और एक्सेप्शन भी रन टाइम में ही अकर होता है, जैसे run time exception, input output exception, SQL exception. तो अगर जेवीएम इंटरप्रेट कर रहा प्रोग्राम को, कुछ मिस्टेक हो रहा तो वो एक्सेप्शन होगा, ठीक है। और वो रन टाइम एरर होगा जो कि एरर क्लास का एरर होगा, जैसे मैंने बोला स्टैक ओवरफ्लो एरर। तो ये हो गया हमारा बेसिक फंक्शनैलिटी प्रोग्राम का, जावा प्रोग्राम का। अभी देखो, Java provide some mechanism to work with exception. Exception से निपटने के लिए, उसके साथ काम करने के लिए, उसे हैंडल करने के लिए जावा ने मैकेनिज्म दिया है, try, catch, throw, throws, finally. अगर आप प्री डिफाइंड एक्सेप्शन में काम कर रहे हैं, प्री डिफाइंड एक्सेप्शन के लिए आप जा रहे हैं और एक्सेप्शन को आप क्रिएट किए हैं और खुद रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हैं उस एक्सेप्शन को हैंडल करने के लिए, तब आप ट्राई कैच यूज़ करेंगे। अगर आप खुद का एक्सेप्शन ऑब्जेक्ट क्रिएट करना चाहते हैं और एक्सेप्शन को थ्रो करना चाहते हैं, आप रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं ले रहे हैं एक्सेप्शन को हैंडल करने का, आप चाहते हैं कि हम एक्सेप्शन को थ्रो कर देंगे और उस एक्सेप्शन को जेवीएम हैंडल करें, तब हम यूज़ करेंगे थ्रो और थ्रोस, ठीक है। और फाइनली ब्लॉक ट्राई कैच का जैसा ही एक ब्लॉक होता है जो कि 100% एग्जीक्यूट होने का गारंटी हमें देता है, फिर चाहे प्रोग्राम में एक्सेप्शन रहे या ना रहे। तो चलिए ट्राई कैच ब्लॉक यूज़ करके हम एक प्री डिफाइंड एक्सेप्शन आपको हैंडल करके दिखाते हैं।
प्रैक्टिकल सेशन में हम आपको रन टाइम एक्सेप्शन का second type NullPointerException handle करके दिखाएंगे और ये भी बताएंगे कि ये NullPointerException क्या होता है और ये क्यों अकर होता है, कब अकर होता है। तो चलिए हम प्रोग्राम स्टार्ट करते हैं लिखना। सबसे पहले हमने एक एन पी ई नाम का क्लास बनाया, इसका मतलब NullPointerException, ठीक है। और ये हो गया मेन मेथड। अगर इस मेन मेथड के अंदर मैं लिखूं स्ट्रिंग str equal null, मैं आपको बता दूं नल एक रिजर्व वर्ड है जावा में, मतलब कीवर्ड है जिसे आप एज अ लिटरल यूज कर सकते हैं, एज अ वैल्यू यूज कर सकते हैं, ठीक है। नल का कोई भी कास्ट नहीं होता, अपर केस लोअर केस इस तरह का कोई भी कास्ट नल का नहीं होता। तो अगर हम यहाँ पे लिखे system dot out dot println और एस टी आर को प्रिंट करें तो सिंपली रिजल्ट क्या डिस्प्ले होगा ये आपको भी पता है, इसमें कोई भी डाउट नहीं है। हमने प्रोग्राम को कंपाइल करा और इसे हमने रन करा तो देखो यहाँ पे हमारा रिजल्ट नल डिस्प्ले हो चुका है। लेकिन अगर इसी नल को हम मान लो कन्वर्ट करना चाहते हैं टू अपर केस, ठीक है, हम इसको अपर केस में कन्वर्ट करना चाहते हैं, तो अभी देखिएगा हमारे इसी प्रोग्राम का आउटपुट हमें यहाँ पे एक्सेप्शन मिलेगा। एक्सेप्शन हमेशा रन टाइम में अकर होता है, रन टाइम एरर होता है। तो कंपाइल हो गया प्रोग्राम और ये देखो क्या बोल रहा है, exception in thread main, main thread में एक्सेप्शन आया है, Java dot lang dot NullPointerException. ये हमारे एक्सेप्शन का नेम है NullPointerException. NullPointerException एक क्लास है जो कि जावा के लैंग पैकेज में है। String dot to upper case आप ये नहीं कर सकते। यहाँ पे देखो एन पी ई क्लास है मेन थ्रेड के अंदर, मेन मेथड के अंदर लाइन नंबर एट में, जहाँ पे हमने इस नल वैल्यू को, इस नल लिटरल को अपर केस में कन्वर्ट करने की कोशिश की है। यहाँ पे एक्सेप्शन अकर हो रहा। तो मैंने आपको लास्ट लेक्चर में जब अरिथमेटिक एक्सेप्शन हैंडल करके बताया था तो उसमें मैंने बोला था जिस भी लाइन में रिस्क हो, जिस भी लाइन में एक्सेप्शन आ रहा है या फिर जिस भी लाइन में एक्सेप्शन आने का चांस हो, उस लाइन को ही हम ट्राई कैच ब्लॉक के अंदर लिखते हैं एक्सेप्शन को हैंडल करने के पर्पज से। तो हमें पता है एक्सेप्शन इस लाइन में आ रहा, तो हम क्या करेंगे, इसी लाइन ऑफ कोड को अपने ट्राई ब्लॉक के अंदर लिखेंगे, क्योंकि एक्सेप्शन आने का रीज़न यही लाइन है और कोई लाइन तो है नहीं। तो इस ट्राई ब्लॉक के अंदर हम क्या करेंगे, यहाँ पे अपने एक्सेप्शन वाले कोड को लिख देंगे। अगर एक्सेप्शन आता है तो हमारे पास एक ब्लॉक होगा कैच ब्लॉक। ये क्या करेगा, जो भी ट्राई ब्लॉक एक्सेप्शन थ्रो करेगा उसको कैच करेगा। तो यहाँ पे NullPointerException के लिए NullPointerException नाम का क्लास है, इसका एक नेम ले लेते हैं, रेफरेंस नेम मैंने एन ले लिया, ठीक है। तो ये जो NullPointerException class है ना, ये सिर्फ और सिर्फ NullPointerException को ही कैच करेगा, किसी अदर एक्सेप्शन को ये कैच नहीं करेगा। अगर हम अरिथमेटिक एक्सेप्शन यहाँ से थ्रो करें ट्राई ब्लॉक से, तो ये NullPointerException नहीं लेगा उसे, क्योंकि ये NullPointerException class है, सिर्फ और सिर्फ NullPointerException को ही एक्सेप्ट करेगा। तो यहाँ पे हम अपने हिसाब से कुछ भी मैसेज दे सकते हैं जिससे हमें समझ में आ जाए किस टाइप का एक्सेप्शन आ रहा है। तो यहाँ पे हम बोल सकते हैं इस तरह से आप लिख सकते हैं, नल can not be casted. ठीक है, आप नल वैल्यू को अपर केस लोअर केस में बदल नहीं सकते। ये हमने एक्सेप्शन का एक रीज़न यहाँ पे शो करा है, क्योंकि ये हमें समझ में आ रहा। तो अभी रिजल्ट को अगर हम दिखाएंगे आपको तो आप देखिएगा प्रोग्राम कंपाइल हुआ। एक्सेप्शन अगर होगा तो ये मैसेज डिस्प्ले करेगा, अगर नहीं होगा तो रिजल्ट आएगा। तो यहाँ पे देखो null can not be casted ये मैसेज आया है, मतलब हमारे इस प्रोग्राम में एक्सेप्शन था। यहाँ पे एक्सेप्शन आया, जैसे ही एक्सेप्शन आया ट्राई ब्लॉक ने एक्सेप्शन को थ्रो करा, कैच ब्लॉक ने उसे कैच किया। ठीक है, एक बात यहाँ पे और बताऊंगा कि अगर प्रोग्राम में हमारे एक्सेप्शन आता है और अगर हम उसे हैंडल नहीं करेंगे, प्रोग्राम वहीं पे टर्मिनेट हो जाएगा। जैसे फर्स्ट टाइम देखो यहाँ पे जब हमने प्रोग्राम को कंपाइल करा था, ये रहा एक्सेप्शन आया था, वहीं पे प्रोग्राम हमारा लाइन नंबर एट में ही टर्मिनेट हो गया था, जहाँ पे हमने एक्सेप्शन को हैंडल नहीं किया था। लेकिन अभी हमारा प्रोग्राम लास्ट तक सक्सेसफुली एग्जीक्यूट कर रहा है क्योंकि हमने एक्सेप्शन को हैंडल कर लिया है। अगर इस ट्राई ब्लॉक में एक्सेप्शन रहेगा, जैसा कि अभी इसमें एक्सेप्शन आया था, तभी हमारा ये कैच ब्लॉक एग्जीक्यूट करेगा, नहीं तो हमारा ये कैच ब्लॉक एग्जीक्यूट नहीं करेगा। अगर मान लो मैं आपको दिखाने के लिए यहाँ पे लिख दूँ एक स्ट्रिंग, मैंने क्या लिख दिया, अंकित। ठीक है, तो अभी यहाँ पे ये अंकित है, इसको हम अपर केस में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे कोई एक्सेप्शन नहीं आएगा, तो रिजल्ट डिस्प्ले होना चाहिए। ठीक है, तो चलिए हम आपको दिखाते हैं। प्रोग्राम हमारा कंपाइल हुआ और ये हमने इसे रन किया, तो अभी देखो हमारा रिजल्ट डिस्प्ले हुआ अंकित। ये टू अपर केस मेथड ने इसे अपर केस में कन्वर्ट कर दिया। तो जब भी एक्सेप्शन नहीं रहेगा, फिर चाहे हम ट्राई ब्लॉक के अंदर ही उस कोड को लिखे, उसका रिजल्ट डिस्प्ले होगा। लेकिन अगर एक्सेप्शन रहेगा, जैसे पहले वाले केस में यहाँ पे देखिए नल को जब हम कन्वर्ट कर रहे थे तो एक्सेप्शन आ रहा था, तब हमारा ये कैच ब्लॉक एग्जीक्यूट कर रहा था। यही होता है ट्राई और कैच ब्लॉक यूज करने का फायदा। अगर एक्सेप्शन रहेगा तो काम करेगा ही, और नहीं भी रहेगा तो भी कोई दिक्कत नहीं है। तो ये था NullPointerException, जिसमें आप नल वैल्यू को अपर केस या फिर लोअर केस में कन्वर्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। तो इस तरह की कोशिश के दौरान आपको NullPointerException देखने को मिलेगा। अगर आपको हमारा ये कॉन्सेप्ट समझ में आया हो NullPointerException का, तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल पे नए हैं चैनल को SUBSCRIBE कर दीजिए।
और try catch block pre defined exception के केस में ही हम यूज़ करते हैं। जैसे यहाँ पे NullPointerException भी एक प्री डिफाइंड एक्सेप्शन है। इनफैक्ट मैंने exception hierarchy में जितने भी एक्सेप्शन के नाम लिखा हैं वो सभी प्री डिफाइंड एक्सेप्शन है। तो वो प्री डिफाइंड एक्सेप्शन को हैंडल करने के लिए ट्राई कैच ब्लॉक होता है। और ट्राई कैच ब्लॉक लगाने का मतलब ये है कि हम एक्सेप्शन खुद क्रिएट कर रहे हैं और हम खुद रिस्पॉन्सिबल हैं उस एक्सेप्शन को हैंडल करने के लिए।